नमस्कार प्यारे बच्चों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आज की हमारी Worksheet English की Worksheet होने वाली है और Worksheet का नंबर है 144। आज हमारे सामने कोई नई पोएम है। पोएम का नाम है The Watering Rhyme. ये पेज नंबर 114 और 115 पर है, हमारी मैरीगोल्ड बुक से ही है। चलिए देखते हैं और करते हैं। Good morning lovely children, you must be doing great. It is so cold these days, isn't it? यानी कि आपको गुड मॉर्निंग बोला है और बोला है कि आप अच्छा कर रहे होंगे। वैसे भी अभी बहुत दिनों से ठंड हो रही है। Many of us grow plants in our homes and no matter what the weather is like, we have to take good care of them, otherwise they will not survive. तो अभी जैसे ठंड हो रही है और हम जैसे बहुत लोग अपने घरों में ही प्लांट्स उगाते हैं, ग्रो करते हैं, उनकी केयर करते हैं, देखभाल करते हैं, फिर चाहे कोई सा भी वेदर हो, चाहे गर्मी हो सर्दी हो, we have to take good care of them. हमें उन प्लांट्स की जो हमने ग्रो किए हैं उनकी अच्छे से केयर करनी है, नहीं तो वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। उनकी हम हेल्प नहीं करेंगे, केयर नहीं करेंगे तो अपने आप से वो सर्वाइव नहीं कर पाएँगे। सर्वाइव का मतलब क्या है? बचे रहना। तो अगर हम केयर नहीं करेंगे तो वो बच नहीं सकते। Do you know what all things are required by plants to grow? क्या आपको वो सारी चीज़ें पता है? What all things, वो सारी चीज़ें पता है जो प्लांट्स को चाहिए ग्रो करने के लिए, अपनी ग्रोथ के लिए, प्लांट को बढ़ने के लिए कौन-कौन सी चीज़ें चाहिए, क्या आपको पता है? Let us read an interesting poem to find out that. चलिए अब हम इसी चीज़ को पता करने के लिए एक पोएम पढ़ते हैं। तो आपको अपनी पोएम जो है मैरीगोल्ड पेज नंबर 114 और 15 से ये पोएम पढ़नी है। कुछ लाइनें नीचे लिखी हैं, चलिए पढ़ लेते हैं। Early in the morning or the evening hour are the times to water every kind of flower. Watering at noonday when the sun is high doesn't help the flowers, only makes them die. तो हमने रीड किया पोएम को, आप इसको समझते हैं। Early in the morning, early मतलब कि सुबह सुबह, मॉर्निंग का मतलब सुबह सुबह, बहुत जल्दी, अर्ली मतलब जल्दी, जल्दी सुबह सुबह जल्दी से, और the evening our या फिर शाम के टाइम। Our का मतलब यहाँ पे क्या है? टाइम। इवनिंग मतलब शाम का time. Are the times to water every kind of flower, यानी कि कौन-कौन से दो समय है जहाँ पर हम पौधे को पानी दे सकते हैं। या तो सुबह जल्दी पानी दो या फिर शाम को पानी दो। यही दो टाइम है जहाँ हम, हमें पौधे को पानी देना चाहिए, फूलों को पानी देना चाहिए। Watering एट नून डे यानी कि दिन के बीचों बीच दोपहर में अगर हम पानी देते हैं, पौधे को पानी देने का मतलब होता है watering. When the sun is high, जो ब-, बिल्कुल सूरज बिल्कुल सर पे होता है, यानी कि दोपहर की बात हो रही है, उस समय पानी देना हेल्प नहीं करता, does not help the flowers, flowers को हेल्प नहीं करता, उससे तो मर भी जाते हैं, ओनली मेक्स देम डाई।
अब पानी हमने दे दिया उस समय, उस समय पानी तो मिलेगा ही नहीं उसको, फ्लावर को उड़ जाता है जल्दी, वो ले नहीं पाएंगे और उससे पौधे मर जाएंगे। तो क्वेश्चंस देखते हैं हम। फर्स्ट क्वेश्चन क्या है? What is the best time to water a plant? यानी कि सबसे अच्छा टाइम क्या है कि हम पौधे को पानी दें उस टाइम पर। तो अभी हमने देखा पोएम में दो पो-, दो टाइम है हमारे सामने, कौन-कौन से, या तो अर्ली इन द मॉर्निंग हो या फिर इवनिंग के टाइम। तो हम यहाँ आंसर क्या लिखेंगे? अर्ली मॉर्निंग और evening is the best time to water a plant. Second question देखते हैं। Children, you must have observed plants growing near your home और इन योर स्कूल। यानी कि आपने ऑब्जर्व किया होगा, ध्यान दिया होगा, आपके आसपास प्लांट्स ग्रो होते हैं, आपके घर के आसपास हो सकते हैं या फिर आपके स्कूल में हो सकते हैं। Today we will learn to organise information about plants. आज हम क्या सीखेंगे? ऑर्गेनाइज करना है इंफॉर्मेशन को, जो, जो जानकारी हमारे पास है प्लांट्स के बारे में, पौधों के बारे में जो जानकारी है उसको ऑर्गेनाइज करके अच्छे से लिखेंगे एक जगह, इन एन इंटरेस्टिंग वे, और इंटरेस्टिंग तरीके से लिखेंगे। उसको क्या कहते हैं? It is called KWL chart. तो हम एक चार्ट में इंफॉर्मेशन बना के लिखेंगे पौधे के बारे में, पौधों के बारे में हमारी जितनी भी समझ है, जितनी भी नॉलेज है, कित-, जितनी भी जानकारी है, उसको हम एक KWL chart की फॉर्म में लिखेंगे। जहाँ पे के का मतलब क्या है? के मीन्स नो, I know. तो ऐसी चीज़ें जो हमें पता है वो हम उस चार्ट में के की जगह लिखेंगे, के के साथ लिखेंगे। डब्ल्यू का मतलब क्या है? डब्ल्यू का मतलब है वांट टू लर्न, जो मैं पता करना चाहता हूँ। और एल का मतलब क्या है? I have learned, जो हम मैंने सीख लिया है, जो मेरे को पता करना था और अब मैंने सीख लिया है। ये तीन तरीके से मैं इंफॉर्मेशन को ऑर्गेनाइज करूंगा एक चार्ट में, पौधे से जुड़ी हुई सारी इंफॉर्मेशन। व्हाट I know, अब जो चीज़ें मेरे को पता है मैं वो, वो वर्ड्स यहाँ लिख सकते हैं हम, या फिर सेंटेंस बना के लिख सकते हैं। जो चीज़ हमें पता करनी है, जो मुझे लगता है कि हाँ ये मुझे पता करनी है प्लांट्स के बारे में कि ऐसे कैसे होता है या ये कैसे करते हैं प्लांट्स, तो उन चीज़ों को हम यहाँ लिख देंगे कि I want to learn, आप क्या-क्या जानना चाहते हैं। और जब हम सीख लेंगे इन सब चीज़ों के बारे में, तब हम यहाँ लिखेंगे कि हमने क्या-क्या सीखा। तो यानी कि जो हमें प्लांट्स के बारे में पता है वो हम इस तरफ लिखेंगे और जो पता करना है वो हम यहाँ लिखेंगे। इसको ह-, अभी हम नहीं भरेंगे, इसको पता करने के बाद, लर्न करने के बाद इसको भरा जाएगा। तो हमें ऐसा चार्ट बनाना है। एक तरफ तो हम लिखेंगे कि हमें क्या पता है, व्हाट I know, यानी कि के से, और एक तरफ हम लिखेंगे what I want to know, यानी कि जो अभी हमें नहीं पता लेकिन पता करना है। तो लेफ्ट साइड में देखते हैं what I know, यानी कि के वाली साइड देखते हैं, ग्रीन वाली साइड। हम इसमें कौन से पॉइंट लिख सकते हैं जो हमें पता है। हमें पता है प्लांट्स तो ग्रो करते हैं। दूसरा पॉइंट हमें ये पता है कि वो मूव नहीं कर सकते, कैन not move. और इसके अलावा हमें क्या पता है कि पौधों को पानी चाहिए, सॉइल चाहिए, मिट्टी और सूरज की रोशनी चाहिए, यानी कि सनलाइट चाहिए। इसके अलावा हमें ये भी पता है कि प्लांट्स हमें क्या देते हैं, खाना और ऑक्सीजन देते हैं। और ये भी पता है कि वो अपनी बॉडी के पार्ट्स, जैसे मान लो टहनी टूट जाए या पत्तियां गिर जाए तो उसको दोबारा से रीग्रो कर सकते हैं। रीग्रो का मतलब है दोबारा से ग्रो कर सकते हैं। री मतलब दोबारा, ग्रो मतलब ग्रो कर लेना दोबारा से। इसके अलावा आपको जो पता है वो आप नीचे पॉइंट बना के लिख सकते हैं, ऐसे ही जैसे ये पॉइंट हमने लिखे हैं। और दूसरी तरफ राइट हैंड साइड में देखेंगे डब्ल्यू की तरफ, जो हमें पता करना है, जो अभी नहीं पता, जो हम पता करना चाहते हैं कि वो क्या खाते हैं, what they eat, do they sleep, क्या वो सोते हैं, और सोते हैं तो कैसे सोते हैं, कब सोते हैं, how much old, यानी कि वो कितने बूढ़े हो सकते हैं, कितने सालों तक जिंदा रहेंगे वो, और क्या वो मरते भी हैं और कैसे मरते हैं अगर मरते हैं तो। Can we move them from one place to another. और दूसरा पॉइंट हम और क्या लिख सकते हैं कि क्या हम उनको एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं, जैसे ज़मीन से निकाल के दूसरी जगह रख दिया या दूसरी जगह बो दिया उसको दोबारा से, क्या हम ऐसा कर सकते हैं। या इसके अलावा आप जो, आपको जो पता है, जो आप पता करना चाहते हैं अपने पौधे के बारे में, वह भी आप अपना पॉइंट ज़रूर लिखें।
आज की क्लास यहीं ख़त्म होती है। अगर आपके कुछ डाउट्स अभी भी बाकी हैं तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। कल फिर मिलेंगे, कुछ नया सीखेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद।